नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों कक्षा आठवीं के लिए विज्ञान का जो इम्पोर्टेंट पेपर है वो यहाँ पे लेके आ चुके हैं। तो और पूरा पेपर है साथियों, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। बोर्ड एग्जाम में जो आपका पेपर है वो इसी बेस पे आने वाला है और बहुत सारे प्रश्न आपको रिपीटेड देखने को मिलेंगे, जिससे कि आपके अच्छे अंक बोर्ड में आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है कि पूरा वीडियो अच्छे से देख लेना है। साथ ही साथ इसकी अगर पीडीएफ फाइल आपको चाहिए तो पीडीएफ फाइल दोस्तों आपको हमारे ऐप से और हमारे जो WhatsApp है वहाँ से मिल जाएगी। बाकी दोस्तों आप आ, का कोई भी कमेंट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, बहुत सारे विद्यार्थी जो है वो लगातार बहुत ज़्यादा कॉल करते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अनावश्यक रूप से ज़्यादा कॉल ना करें। आपको जो भी चीज़ें हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। बहुत सारे विद्यार्थी सुबह सात बजे से लग जाते हैं कॉल करने में। अब आप सोचिए यार, सात बजे से आप कॉल कर रहे हैं और लगातार पाँच छः कॉल लगातार करते ही जाते हैं, तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखिए आप। आपका कोई भी मैसेज आप मैसेज छोड़ दे WhatsApp पे, ठीक है। तो चलिए अपन यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि मिट्टी में पोषक स्तर को बनाए रखने के लिए मिट्टी में मिलाया जाता है। तो साथियों मिट्टी की जो पोषक तत्व है, यानी कि अच्छी फसल हमारी हो, अच्छा उत्पादन हो, उसके लिए हम उसमें क्या करते हैं, खाद मिलाते हैं, ठीक है। बीज क्या होते हैं, बीज तो एक प्रकार से फसल का काम कर रहे हैं। कीटनाशी क्या करेंगे, जो अनावश्यक रूप से जो कीड़े लग जाते हैं उनमें, उसके लिए करते हैं। और जल हो गया जो कि फसल का उत्पादन के लिए एक आवश्यक तत्व हो गया जो अपन इसमें शामिल करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो, अग्निरोधक प्लास्टिक का उदाहरण है वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा, यानी कि जिसमें कि अग्नि का जल्दी से आग नहीं पकड़ती है, तो वो हो जाता है हमारा मेलामाइन। अगला देखिए प्राकृतिक रेशा कौन सा है, तो प्राकृतिक रेशा की अगर बात करें पर तो वो होता है हमारा रेशम। रेशम आप सभी को पता है कि किस प्रकार से इसका उत्पादन होता है। निम्न में से अधातु आपको बताना है, यानी कि देखिए आयरन है वो भी हमारी क्या हो जाती है, धातु का रूप है। सल कॉपर भी धातु का रूप है, एल्यूमिनियम भी धातु का रूप है, लेकिन जो सल्फर है वो क्या है, मेरी अधातु है, ठीक है। तो यहाँ पे ये टिक करना है आपको। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पे खाद्य सामग्री का लपेटने के लिए किस धातु की पन्नी का हम उपयोग करते हैं। तो आपने देखा होगा कि आप जब स्कूल में लंच बॉक्स ले जाते हैं या कोई भी कहीं पे भी आप होटल में मान लीजिए, रेस्टोरेंट मान लीजिए, वहाँ पे अगर कुछ खाने की चीज़ लेते हैं तो उसको एल्यूमिनियम फॉइल में डाल के दिया जाता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर रहेगा। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बोर्ड एग्जाम 2024 की आपकी संपूर्ण तैयारी करा दी जाएगी। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपकी पीडीएफ फाइलें हैं वो भी आपको मिल जाएगी ऐप पे। आपको बस पाँच सात दिन और वेट करना पड़ेगा और आप वहाँ पे अपना क्यूज़ भी दे सकते हैं। मैं आपको बता दूंगा, डेमो के बेस पे एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, जिसमें आपको सारा समझ में आ जाएगा कि आपको किस प्रकार से परीक्षाओं की बेहतर तैयारी आप वहाँ पे कर सकते हैं, और वो भी मात्र बिल्कुल जीरो रुपये में, बिल्कुल फ्री रहेगा आपके लिए बिल्कुल सब कुछ। यहाँ पे देखिए अगला है, सभी सजीव श्वसन के समय कौन सी गैस अंदर लेते हैं।
तो जब अपन सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन गैस लेते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाता है। आगे देखिए यहाँ पे सिंचाई की दो पारंपरिक एवं दो आधुनिक विधियों के नाम आपको लिखने हैं। अगर मैं पारंपरिक विधियों के ऊपर नाम लिखूँ तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि पारंपरिक रूप में हम किससे करते थे भाई, नलकूप से, ठीक है, या फिर अपन लिख सकते हैं कुओं से, या फिर अपन लिख सकते हैं बावड़ियों से, ठीक है, या फिर आप लिख सकते हैं नहरों से। ये सारी चीज़ें के माध्यम से अपन करते थे। तो यहाँ पे तीन चार नाम मैंने बता दिए। आधुनिक की अगर मैं बात करूँ तो आधुनिक में क्या चल रहा है अभी, ड्रिप पद्धति, ठीक है, ड्रिप, ड्रिप पद्धति का नाम आप लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, जो बूंद बूंद करके चलती है ना वो वाली। अब यहाँ पे देखिए अगला है उर्वरक क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ देखिए उर्वरक वे रासायनिक पदार्थ है जो विशेष पोषक से समृद्ध होते हैं, जिस प्रकार से urea, ammonium sulphate, super phosphate, potash, ये क्या है आपके किसके उदाहरण है भाई, उर्वरकों के उदाहरण है यहाँ पे, ठीक है, ये उर्वरकों के लिए यहाँ पे मैंने लिखा है। अब देखिए खाद और उर्वरक में क्या अंतर है। देखिए खाद और उर्वरक में दो अंतर हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है विशेष प्रकार के पोषक तत्व होते हैं, जबकि जो खाद होते हैं उस पर प्राकृतिक प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक रूप से होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे थर्मोप्लास्टिक एवं थर्मोस्टिंग प्लास्टिक के मध्य जो अंतर होता है वो आपको लिखना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे बहुलक पोमिल, आ, जो पॉलीमर से आपका क्या आशय है ये आपको बताना पड़ेगा भाई, ये क्या होता है। नायलॉन के रेशे का मुख्य गुण क्या है दोस्तों, नायलॉन थर्टी सिक्स वगैरह आपने पढ़े होंगे, जो कि क्या है आ, एक प्रकार से कृत्रिम है, मानव निर्मित होते हैं ये, और इनसे बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, उनके बारे में आपको लिखना होगा। क्या प्लास्टिक उष्मा विद्युत का कुचालक है, स्पष्ट कीजिए। तो बिल्कुल जो प्लास्टिक होती है वो क्या होती है, विद्युत की कुचालक होती है। अब देखिए क्यों होती है, क्योंकि प्लास्टिक के अंदर क्या होता है कि कोई भी कंडक्टिव मटेरियल नहीं पाया जाता इस प्रकार का, ठीक है। यानी कि प्लास्टिक में क्या होगा कि ये एक प्रकार से इसका जो मटेरियल है वही एक डिफरेंट टाइप का होता है। इसको अपन अधातु लेते हैं, किस प्रकार में लेते हैं, अधातु की श्रेणी में आती है ये, ठीक है। अब यहाँ पे जो धातुएँ होती हैं वो ही क्या करती है, कंडक्टिविटी लाती है, सिवाय किसके, जो अपन पेंसिल यूज़ करते हैं ना ग्रेफाइट उसके। तो यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि ये बिल्कुल नहीं होती है, क्योंकि इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन जनरेट नहीं होते हैं। इस कारण जो भी आपकी किताबी भाषा है वो आप यहाँ पे लिख लेंगे भाई। धातु एवं अधातु को उदाहरण सहित आपको बताना है। लास्ट वीडियो में दोस्तों मैंने अच्छे से इसको बताया था आपको, अगर आपने देखा होगा तो दोस्तों जो भी वीडियो आपको बताए जा रहे हैं अभी बोर्ड एग्जाम के लिए आपके, ठीक है, वो आप ज़रूर देखें भाई, आपको हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेगा। अब देखिए आपके सामने हम क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप सामने क्वेश्चन रख सकते हैं बोर्ड के लिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन। एक तो होता है कि आपको पूरी किताब पढ़े और एक होता है कि आपके पेपर के माध्यम से आप मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़े। अब इतना आपको बता दिया जाता है, बाकी आपको खुद को भी थोड़ी मेहनत करनी है भाई, ठीक है।
बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं, सर आपने इनका आंसर दिया ही नहीं बड़े क्वेश्चनों के। अरे भाई यार, इस सबके आंसर देना पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए अगला जो है मेरा पेट्रोलियम निर्माण की प्रक्रम को समझाइए। कल ही मैंने शायद विज्ञान का एक पेपर बनाया था आपके लिए, उसमें पूरा पेट्रोल की बारे में था कि पेट्रोल के क्या क्या उपयोग है, कहाँ कहाँ पे उसका यूज़ किया जाता है, सारा उसमें दिया गया था। अब यहाँ पे देखिए कोक के लक्षणों और उपयोगों के आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आपके आता है लघुत्तरात्मक में, यानी कि समझाना है कि आपको सी ओ टू किस प्रकार आग को नियंत्रण करती है और मोमबत्ती की ज्वाला का चिन्हित चित्र भी आपको बनाना है। ऑलरेडी दोस्तों मैंने आपको बताया था एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन पेपर है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट था, जो मैंने ऑलरेडी आपको आंसर के साथ में बताया था, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ऊपर ही ऊपर, आप उसको ज़रूर पढ़ लेना भाई। वो एकदम मैं कह रहा हूँ कि श्योरिटी के साथ कि उसमें से वार्षिक परीक्षाओं में भी आपके लगभग प्रश्न मिले थे और वार्षिक में भी मिलेंगे, क्योंकि वो वहाँ पे मैंने पूरा किताब के जितने भी चैप्टर थे उनसे निचोड़ किया है, ठीक है, और वो आपको वहाँ पे दिया है, तो आप उसको एक बार ज़रूर देख लेना। अब सी ओ टू क्या होती है दोस्तों, एक प्रकार से बाहरी गैस होती है। ये क्या होती है, बाहरी गैस होती है ऑक्सीजन से। तो ये क्या करेगी, जहाँ पे ऑक्सीजन रहेगी उसको क्या करेगी, दबा देगी, बिल्कुल उसके ऊपर हावी हो जाती है, ऑक्सीजन को बिल्कुल नीचे बैठा देती है। अब ऑक्सीजन नहीं रहेगी तो सीधी सीधी बात है किसी भी चीज़ में आग लगेगी नहीं, क्योंकि आग लगने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पे दूसरा है मोमबत्ती की ज्वाला का चित्र, तो वो तो आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कागज़ का पुनर्चक्रण व कर वनोन्मूलन को रोका जा सकता है, स्पष्ट कीजिए। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको उसमें मिल जाएगा। वन्य जीव प्राणी जीव अभ्यारण्य से क्या स्पष्ट है, इनका आंसर भी आपको उसी में सब मिल जाएगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट आ गया वनोन्मूलन से वर्षा दर किस प्रकार प्रभावित होती है, मानव नर जननांग का नामांकन चित्र आपको बनाना है या फिर मादा जननांग का चित्र, तो दोनों में से आपको एक बनाना होगा। तो जो वीडियो मैंने बता रहा हूँ आपको उसमें आपको ये वाला मिल जाएगा। वाहन चलाते समय हेलमेट क्यों आवश्यक है, मुंह पर मास्क लगाना क्यों ज़रूरी है। दोस्तों वाहन चलाते समय हमें हेलमेट लगाना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इससे कोई भी दुर्घटना के समय हमारी सिर पे चोट नहीं लगेगी और सिर का क्या होता है कि एक प्रकार से हमारा मस्तिष्क जो क्या है सीपीयू है, सीपीयू का मतलब क्या है, मेन चीज़ हमारी, ठीक है। अगर इस पर चोट आएगी तो हमारे शरीर में लकवा जा सकता है, हमारा शरीर की गतिविधि बंद हो सकती है, क्योंकि पूरा कंट्रोल कहाँ से होता है भाई, मस्तिष्क के होता है, ठीक है। इसलिए इसको सेफ रखना हमारी ज़रूरी है। मुंह पर मास्क क्यों लगाना चाहिए? मुंह पर मास्क इसके लिए लगाना चाहिए ताकि जो भी वायरल जो संक्रामित जो रोग होते हैं वायरल वाले, ठीक है, वो एक दूसरे में नहीं फैलेंगे, ठीक है। वजह से कि कोरोना आया था, अभी कोरोना में मास्क लगाया था तो वो यही था कि वायु के संपर्क में वो फैलता था, इसलिए इसको रोका गया था। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगला है एलपीजी गैस को एक अच्छा ईंधन समझने के क्या कारण है। तो दोस्तों इसका आंसर भी आपको विस्तार पूर्वक है, वो इस वीडियो में मिल जाएगा विद आंसर, आप देख लेना भाइयों। अब देखिए यहाँ पे आई वी एफ इनविट्रो निषेचन से आप क्या समझते हैं, वन्य जीव का संरक्षण क्यों आवश्यक है, दोनों का आंसर आपको बताना पड़ेगा। पेट्रोलियम के विभिन्न घटकों के बारे में आपको लिखना है और कृषि कार्यों के उपयोगों के बारे में आपको लिखना है।
तो यहाँ पे आपको कृषि कार्यों में उपयोग किए जाने वाले जो औजार उनके बारे में बताना है, जैसे कि हल क्या काम में आता है, कुदाली क्या काम आती है, कल्टीवेटर किस काम आता है, हार्डवेटर क्या काम आता है, ड्रिप तंत्र क्या काम आता है, ठीक है। ये सारे आपको बताने पड़ेंगे, इनके बारे में पढ़ लेना। मोस्टली अगर यहाँ से मैं बात करूँ तो आपको कल्टीवेटर, हल और ये ड्रिप वाली, ये तीन चीज़ें तो आपके लिए 99% आपकी संभावना रहती है एग्जाम में आने की, क्योंकि लास्ट ईयर भी ये दो तो आ चुके हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखिए अगला है, निम्न पर आपको संक्षेप में टिप्पणी लिखनी है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय मरु उद्यान, सरिस्का बाघ राष्ट्र परियोजना। तो किसी एक पे आप लिख सकते हैं। रणथंभौर आपका सवाई माधोपुर में होता है, केवला देवी भरतपुर में है आपका, ठीक है। और राष्ट्रीय मरु उद्यान आपको बताना है, सरिस्का जो कि अलवर में पड़ता ही है, ठीक है। कोयला हमें कहाँ से प्राप्त होता है और ये कैसे बनता है, इसकी विधि आपको बनानी बतानी पड़ेगी। क्या हम नींबू के अचार को एल्यूमिनियम के पात्र में रख सकते हैं? तो ये सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हो गए, ये आपको पढ़ने हैं भाई अपनी पाठ्य पुस्तक के हिसाब से, ठीक है। और जो भी रहेंगे साथ ही साथ जितने भी पेपर रहेंगे आपको करवा दिए जाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जितने भी हैं उनको आपको देखता रहना है। बाकी आ, कोई भी कमेंट हो तो आप WhatsApp कर सकते हैं भाई, WhatsApp आपके लिए अवेलेबल है। ज़्यादा कॉल ना करें तो ठीक रहेगा भाई, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।